नमस्कार। नेपाल के चीन की गोद में खेलने की वजह क्या है? भारत के इलाकों पर नेपाल के दावा जताने से एक हफ्ता पहले काठमांडू में क्या हुआ था? चीन की राजदूत ने नेपाल की सत्ताधारी पार्टी के किन नेताओं से की थी मुलाकात और किस एजेंडे पर चीनी राजदूत ने नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी से चीन की मदद करने की अपील की थी? अगर आप जानना चाहते हैं इन सभी सवालों के जवाब तो इस वीडियो को देखिए आखिर तक और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अभी। और अगर आपने ऐसा नहीं किया तो आपको भी नेपाल की कम्युनिस्ट पार्टी में शामिल कर लिया जाएगा। इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा कि किस आधार पर नेपाल पर चीनी भाषा बोलने और उसके पिछलग्गू के तौर पर काम करने के आरोप लग रहे हैं। अप्रैल 2020 तक नेपाल की सत्ताधारी नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी टूटने के कगार पर थी। पार्टी का एक धड़ा जिसकी अगुवाई पुष्प कमल दहल प्रचंड कर रहे थे, वो प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली को गद्दी से उतारना चाहता था। दबाव इतना बढ़ गया था कि उसके आगे झुकते हुए ओली ने पद छोड़ने का मन तो बना लिया था, लेकिन कोरोना के बहाने उन्होंने इस्तीफा देने के लिए कुछ वक्त मांगा था। लेकिन तभी कुछ ऐसा हुआ कि पार्टी में हो रही फूट अचानक से रुक गई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हुआ यह कि 30 अप्रैल 2020 को नेपाल के काठमांडू में चीनी राजदूत होउ यानिकी ने नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली से मुलाकात की। इसके ठीक एक दिन बाद यानी 1 मई 2020 को चीनी राजदूत ने नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी के नेता पुष्प कमल दहल प्रचंड, जो कि ओली के खिलाफ थे, और माधव कुमार नेपाल, जो कि ओली के खिलाफ वो भी थे, उन दोनों से भी मुलाकात की। प्रचंड और माधव कुमार नेपाल दोनों ही नेपाल के प्रधानमंत्री रह चुके हैं। इन सभी नेताओं से मुलाकात में चीनी राजदूत ने एनसीपी यानी नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी में चल रहे सत्ता संघर्ष पर चिंता जताई। इन मीटिंग्स में जिन तीन प्रमुख एजेंडों पर बात हुई, उनमें पहला था नेपाल की सत्ताधारी पार्टी में चल रही गुटबाजी, दूसरा कोविड 19 से निपटने के लिए चीन की ओर से नेपाल को दी जा रही मदद, और तीसरा कोरोना के लिए चीन को जिम्मेदार मान रहे दुनिया के देशों के खिलाफ नेपाल का सपोर्ट। चीनी राजदूत ने कहा कि दुनिया भर में चीन के खिलाफ आंदोलन चलाया जा रहा है और चीन नेपाल से इस आंदोलन का मुकाबला करने के लिए मदद चाहता है।
चीनी राजदूत ने नेपाल की सत्ताधारी पार्टी के नेताओं से यह कहा कि नेपाल चीन के खिलाफ जो भी माहौल बन रहा है उसके विरोध में एक रक्षात्मक दीवार का काम करे, क्योंकि अमेरिका समेत दुनिया के कई देश इस महामारी के लिए चीन को दोषी बता रहे थे। एनसीपी के इंटरनेशनल रिलेशंस डिपार्टमेंट के डिप्टी चीफ विष्णु रिजल ने यह साफ-साफ कह दिया कि चीन उनकी पार्टी में बढ़ रही दरार को लेकर चिंतित है और लगातार उन्हें एकजुट रहने और विवादों में ना पड़ने की सलाह दे रहा है। चौंकाने वाली बात यह थी कि इन मीटिंग्स के बारे में नेपाल के विदेश मंत्रालय को पहले से नहीं बताया गया था और ना ही मंत्रालय का कोई भी नुमाइंदा इन मीटिंग्स में, यानी जो चीनी राजदूत के साथ एनसीपी के नेताओं की मीटिंग्स हुई, उनमें कोई भी नुमाइंदा विदेश मंत्रालय का मौजूद नहीं था। मीडिया रिपोर्ट्स में यह भी कहा गया है कि नेपाल विदेश मंत्रालय के एक अधिकारी ने नाम ना बताने की शर्त पर यह कहा कि इन बैठकों में विदेश मंत्रालय के किसी भी ऑफिशियल का शामिल ना होना डिप्लोमेटिक कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन था। यहां पर खास बात यह है कि इन मीटिंग्स के ठीक अगले दिन यानी 2 मई 2020 शनिवार को नेपाल की सत्ताधारी पार्टी की एक बेहद महत्वपूर्ण मीटिंग होने वाली थी। इस मीटिंग में ओली के भविष्य को लेकर भी फैसला होने की संभावना थी। तो क्या चीन को आशंका थी कि 2 मई 2020 को होने वाली एनसीपी की मीटिंग में पार्टी के टूटने की नौबत आ सकती है? शायद हां, क्योंकि इससे पहले कई दिन पहले चीन की तरफ से ऐसे प्रयास शुरू कर दिए गए थे जिससे कि नेपाल की कम्युनिस्ट पार्टी को टूटने से बचाया जा सके। चूंकि ओली की स्थिति पार्टी में भी और जनता के बीच भी, जनता के नजर में भी कमजोर हो चुकी थी, ऐसे में ओली के इस्तीफे में आनाकानी करने पर पार्टी में टूट की पूरी पूरी संभावना बनी हुई थी। चीन ने इस आशंका को भांपते हुए हर मुमकिन कोशिश की। शायद चीन भी यही चाहता था कि ओली जैसा कमजोर नेता ही नेपाल का प्रधानमंत्री बना रहे, जिससे कि चीन को अपनी बातें मनवाने, अपनी नीतियों को आगे बढ़वाने में आसानी हो। मई 2020 के पहले हफ्ते में खुद चीनी राष्ट्रपति जिनपिंग ने नेपाली राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी से फोन पर काफी देर तक बात की।
यहां पर यह जानना जरूरी है कि विद्या देवी भंडारी और नेपाली प्रधानमंत्री kp Sharma Oli दोनों नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी में एक ही गुट के हैं। चीनी विदेश मंत्रालय ने बाकायदा एक स्टेटमेंट जारी किया था जिसमें चीनी चीन की ओर से कहा गया था कि ओली की अगुवाई में नेपाल कोरोना का मुकाबला करेगा। तो पहले चीनी राष्ट्रपति का नेपाली राष्ट्रपति को फोन कॉल और उसके बाद चीनी राजदूत का एनसीपी के अलग-अलग धड़े के नेताओं को यह कहना कि पार्टी में टूट नहीं होनी चाहिए। मतलब साफ था कि चीन ओली को ही भविष्य में नेपाल का प्रधानमंत्री देख रहा था। यहां एक और तथ्य महत्वपूर्ण है कि 2018 में नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी का गठन ओली की सीपीएन-यूएमएल और प्रचंड की पार्टी माओइस्ट सेंटर के विलय से हुआ था। कहा यह भी जाता है कि मर्जर भी चीन की मदद से ही हुआ था। इसके बाद से ही नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के संबंध प्रगाढ़ होते चले गए। अक्टूबर 2019 में जिनपिंग के नेपाल दौरे से एक महीना पहले नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी ने अपने 200 सदस्यों के लिए बाकायदा एक सेमिनार का आयोजन किया था। इस सेमिनार में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के नेताओं को बुलाया गया था। और क्यों बुलाया गया था कि जिससे कि वो सभी नेता जिनपिंग के सिद्धांतों को नेपाली नेताओं को समझा सकें। अब आप खुद अंदाजा लगाइए कि क्या चीन की कम्युनिस्ट पार्टी अपनी पॉलिटिकल डॉक्ट्रिन को नेपाल में एक्सपोर्ट कर रही है या फिर नेपाल की कम्युनिस्ट पार्टी खुद चीन की सत्ताधारी पार्टी के नक्शे कदम पर चलने की कोशिश करती जा रही है। नमस्कार।